नमस्कार डॉक्टर पूर्वा यविदा में आपका हार्दिक स्वागत है सर्दियों के मासम में जाने केसर के फायदे सर्दियों के मासम में केसर का सेवन स्वास्ते के लिए बहुत लाव दायक माना जाता है केसर की तासीर गरण होने के चलते इसे कम अंतरा में खाने की सला दी जाती है केसर महंगी तो होती है लेकिन इसके कई सारे स्वास्ते लाव भी है चलिए आपको बताते हैं केसर के फाइदे पीट से सम्मंदित बीमारियों का इलाज में केसर बहुत फायदे मंद है कलिट में दर्ध, पीट में मरोड आनी, हाजमे से सम्मंदि सिकायतों में केसर का सीवन अने से फायदा होता है केसर की इस्तमाल से दिमाग होता है तेज चंदन को गिसकर उसका लेप लगाने से सिर आखो और दिमाग को तागत मिलती है इस लेप को लगाने से दिमाग तेज होता है नाख से खून बहने की समस्या के उपचार के लिए केसर बहुत फाइदे मंद है लक्सी तूटले पर केसर को मिला कर लेप लगाएंगे नाख से खून बहना बंद हो जाएगा यंकी तोच्चा में मिखार लाने के लिए केसर सबसे फाइदे मंद है केसर का नियत सेवन करने से क्या आपको चहरे पर नीमत तूप से लगाने पर आपकी तोच्चा में मिखार आता है केशर और दूत को सही मांत्रा में लेकर पेश्ट बना ले अब इस पेश्ट को फेश्ट पैक की तरह हर रोज या फिर हपते में दो वार लगा सकते हैं केशर के इस्तमाल से सर दर्द होता है तो दूर हो जाएगा जिन लोगों को बार वार सिर में दर्द होता है जो चंदन और केशर का पेश्ट बना के अपने माते पर लगाए सिर्द बर्द से तुरंत रहत मिल जाएगी गर्व अवस्ता के दावरान और बच्चे को स्यस्ट रखना गर्व अवस्ता के दावरान मा की कमजोरी दूर करने के साथ बच्चे को दुरस्त बनाय रखता है केसर महतुपूर भूमी का प्रदान करता है और इसके साथ ही होने वाली अपने बच्चे को केसर का सेवन रोज कराया जाए तो बच्चे को कई विमारियों से बचाया जा सकता है बच्चे के जन्म के बाद आपको रोजाना केसर का सेवन करना है इससे कमजोरी दूर हो जाती है मान सिक्तन आपको दूर करने के लिए कुछ एक्टिव तक्व पाय जाते हैं अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो पिलीज हमारी वीडियो को लाइक, सेयर, कमेंट जरूर करें थाइंक यू